हेलो फ्रेंड्स, तो आज के इस वीडियो में हम हिंदी से संबंधित एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को लेकर आए हैं और उस टॉपिक का नाम है लिंग एवं वचन। तो इससे संबंधित हम प्रश्न को जानेंगे इस वीडियो में, तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्पों में से दिए गए शब्द का पुल्लिंग रूप वाला विकल्प चुनिए। तो यहाँ पे जो वर्ड दिया गया भिक्षुनी, ये स्त्रीलिंग है। किसका स्त्रीलिंग है ये आपको बताना। भिक्षुनी कैसा वर्ड है? ये स्त्रीलिंग है और इसका पुल्लिंग आपको चुनना है। ऑप्शन में दिया भिखारी, बेगारी, भिक्षुक, भिक्षुन। तो याद रखिएगा इसका आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा भिक्षुक। ये जो भिक्षुक वर्ड है ये पुल्लिंग वर्ड है। भिक्षुक कैसा वर्ड है? पुल्लिंग है और इसी भिक्षुक का स्त्रीलिंग है भिक्षुनी। तो इसका आंसर ऑप्शन सी हो गया, आप इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित विकल्पों में से तिथि का बहुवचन कौन सा होगा? तिथि का बहुवचन बताना है। वर्ड है तिथि, इसी का बहुवचन बताना है। तो तिथि का तिथियां हो जाएगा। तिथि का क्या हो जाएगा? तिथियां। यहाँ मैं यो आकार चंद्रबिंदु, तो चंद्रबिंदु वाला होगा। तो ये ये दिया है, ये आंसर ये नहीं होगा। तिथियां, फिर तिथियों, तिथियां, ये दोनों तो होगा नहीं। इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा तिथियां। तिथि का बहुवचन तिथियां, तिथि का तिथियां, गाड़ी के गाड़ियां, साड़ी के साड़ियां, नदी के नदियां, तो खिड़की खिड़कियां। इस तरह के वर्ड अगर आपको बहुवचन बनाते हैं तो लास्ट में अगर दुर्घ ही रहेगा तो हर से बदल के लास्ट में यहाँ लगा देते हैं, यो आकर चंद्रबिंदु यहाँ। नेक्स्ट ब्राह्मण का स्त्रीलिंग बताना है। किसका? ब्राह्मण का स्त्रीलिंग बताना है। ऑप्शन में दिया ब्राह्मी, ब्राह्मणी, ब्राह्मी, ब्राह्मणी। तो देखिए ये ब्राह्मणी नहीं होगा, ब्राह्मी तो होगा नहीं, ब्राह्मी भी नहीं होगा। तो याद रखिएगा ये ब्राह्मण जो पुल्लिंग है इसका स्त्रीलिंग होगा ब्राह्मणी, ये वाला होगा। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। प्रश्न है देव शब्द का स्त्रीलिंग। तो आपको यहाँ पे देव का स्त्रीलिंग बताना है। वर्ड है देव, तो इसका स्त्रीलिंग क्या होगा? देवता, देवी, दानव, देवतागण। तो देव का स्त्रीलिंग देवी होगा, देवता नहीं होगा, दानव भी नहीं होगा, देवतागण भी नहीं होगा। इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा देवी। देव का स्त्रीलिंग देवी। जिस तरह अगर गाय का पूछेगा तो बैल, लड़का का लड़की, कुत्ता का कुतिया, अध्यापक का अध्यापिका, शिक्षक शिक्षिका। तो इस तरह से याद रखिएगा लिंग ऐसे बदलते हैं। प्रश्न है नीचे दिए गए शब्द का सही बहुवचन बताना आपको। चिड़िया, चिड़िया का बहुवचन क्या होगा? सबको पता होगा चिड़िया। चिड़िया का चिड़िया, चिड़िया का बहुवचन क्या होता है? चिड़िया। इसमें भी यू आकार चंद्रबिंदु लग जाएगा यहाँ। तो यहाँ पे चिड़ियाएँ नहीं होगा, चिड़ियों नहीं होगा, चिड़ा नहीं होगा। इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा चिड़िया। तो चिड़िया का बहुवचन चिड़िया, चिड़िया का चिड़िया, छड़ी के छड़ियाँ, घड़ी के घड़ियाँ। ऋतु का बहुवचन बताना है। वर्ड है ऋतु, इसका आपको बहुवचन मतलब बहुवचन बताना है। तो ऋतुएं, ऋतुआं, ऋतुओं, ऋतुएं। तो इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, ऋतुएं होगा, ऋतु का ऋतुएं, इस तरह से।
ठीक है, याद रखिएगा, इसमें यू आकार वाला नहीं होगा, इसमें ए चार बिंदु। तो ऋतुएं, ऋतु का ऋतुएं। और पूछता छात्र, छात्र का क्या होता है? छात्रा, छात्र का छात्रा, सर का मैडम। प्रश्न है, हिंदी भाषा में वचन के कितने भेद हैं? हिंदी भाषा में वचन के कितने भेद हैं? देखिए हिंदी में वचन के दो भेद, एक वचन और बहुवचन। ये हिंदी में वचन के दो भेद हैं, ठीक है। और इंग्लिश में भी दो हैं, इंग्लिश में भी दो हैं, सिंगुलर और प्लूरल, सिंगुलर और प्लूरल। इंग्लिश में दो, हिंदी में भी दो, लेकिन संस्कृत में तीन, एक वचन, दो वचन, बहुवचन। तो आप याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे प्रश्न देखिए, हिंदी में वचन के कितने भेद? दो भेद हैं, इसका आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा दो। प्रश्न है, जाति शब्द का बहुवचन बताना है। जाति के जातियां हो जाएगा, जातियां नहीं होगा, युवाकर चंदुल्ला होगा, तो ये भी जातियों भी नहीं होगा, तो इसका आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, जाति का बहुवचन जातियां। प्रश्न है, निम्नलिखित शब्दों में स्त्रीलिंग शब्द का आपको चयन करना है, जो स्त्रीलिंग है उसी का आपको चयन करना है। ऑप्शन में दिया शिष्य, विदुर, भिक्षुक, सबला। देखिए शिष्य ये पुल्लिंग है और इसका स्त्रीलिंग शिष्या हो जाएगा, ये नहीं होगा। विदुर ये पुल्लिंग है, इसका स्त्रीलिंग विधवा हो जाएगा, ये भी नहीं होगा। आपको किसको चुनना है? आपको स्त्रीलिंग चुनना है। ये तो सब पुल्लिंग है, ये भी पुल्लिंग है, ये भी पुल्लिंग है, अब भिक्षु भी पुल्लिंग है, इसका भिक्षु मतलब अभी तुरंत इसका स्त्रीलिंग बताते भिक्षुणी हो जाएगा, ठीक है। तो सबला, इसका आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा, सबला ये स्त्रीलिंग है, इसका पुल्लिंग सबल हो जाएगा, सबल का ही सबला था, ठीक है। तो याद रखिएगा इसमें सबला स्त्रीलिंग हो जाएगा। प्रश्न है यहाँ पे भी स्त्रीलिंग बताना आपको, ये लास्ट प्रश्न है। उपहार, ग्रंथ, मस्तक, रचना, आपको क्या लग रहा है इसमें से किस ऑप्शन में है जो स्त्रीलिंग है? उपहार तो नहीं लग रहा है, ग्रंथ भी नहीं, मस्तक भी नहीं, रचना, रचना स्त्रीलिंग वर्ड है, आप इसे याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स आज का प्रश्न बस यहीं तक था। आई होप सारे प्रश्न को समझ भी गए होंगे, याद भी हो गया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए तथा हमारा यूट्यूब चैनल Crazy Gs Adda को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी हिट कर दीजिए ताकि हर एक लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत आप तक पहुंच जाए। Thanks for watching video, धन्यवाद।